नमस्कार मैं प्राणी राथओर और आप तेख नहीं है निक्स्ट 9ूस एक बार फिर से स्वागत है हमारी स्पेशल प्रोग्राम आमने सामने में हमारी स्ताथ मुझूध है हमारी सहीवी जिनके श्ताथ एक बार फिर से हम चर्चा करेंगे केंद्रे परिवहन मंत्री नितिन गटकरीजी के बारे में जसा कि सभी जानते ही हैं कि BJP इस वक्त कई ऐसे फैसले ली है जिन फैसलों से नाराज की जाहिर करते हुए कई दिग्ज़नेता नसरा रहे हैं लेकिन दूसरी ही तरफ बीजेपी कॉंग्रेस की निशाने पर बनी हुई है आम आद्मी पार्टी की निशाने पर बनी हुई है और इस बीज बीजेपी को काफी फायदा भी हो रहा है जिस तरीके से कॉंग्रेस पार्टी में इस वक्त इस्थिपे की लाइन लगी हुई है औ और कहीं न कहीं उनमें से कई निताब BJP की तरफ रुख करना पसंद कर रहे हैं लेकिन सवाल यहाँ पर खड़े होते हुए नसर आ रहे हैं नितिन गटकरी पर जब संसदिय बोर्ड की बैठक बुलाई गई उस बैठक में एहम फैसले लिए गए और नितिन गटकरी को बाहर क सवाल यह खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार नितिन गटकरी को कौन सा बड़ा पत दिया जाएगा हालां कि अपने पत पर वह आज भी है लेकिन संसदिय बोर्ड से बाहर होने के बाद आप उन्हें कौन सी बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी या फिर इससे हटकर यहाँ पर कहने पर ही यहाँ पर नितिन गटकरी को बाहर किया गया है RSS के बेहत करीब रहे नितिन गटकरी लेकिन उन्होंने यहाँ पर उनका बच्चाफ क्यों नहीं किया इसी मुद्दे पर चार्चा करेंगी दीपक आप से चानना चाहेंगे फिलहाल जो रणनीतियां देखने को इस वक्त देखा जाए तो सवाल यह खड़ा होता है कि RSS के बेहत भरोसिमन नेता रही है नितिन गटकरी लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर वह अपने बयानों के चलते घिरते हुए नसरा है तो आपकी क्या राय है इस पर लेकिन सबसे पहली बात नितिन गटकरी की बात करें कोई पद अगर चीनते हैं जैसे महराष्टर काम यहां पर एक्जांपल देना चाहेंगे 25 से अगर सीम पद चीन कर एक नाशेंदे को सीम पद दिया गया और पनाविस को डिप्टी सीम पद पर बिठाए गया तो उनको कुछ ग्रह विवाग मिले के अबनिड विस्तार के द लेकिन नितिन गटकरी को लेकर बाते फलाइ जा रही है कि have vjp से स्थिपा दे देंगे vjp से कुछ बड़े कदम उठा सकतैny सकते हैं तो अभी तक ऐसी स्थिती नहीं बने यह इंगर सिजिए अब यह वि अपने कामों को लेखर के अडिग है और जनता के प्रती प्रती सम स्वा की वज़े से क्यूंकि राजनीती वो स्रिफ कह सकते हैं 15-20 पर्संट करते हैं कि कई सारे राजनेता ऐसे होते हैं जो काम करते हैं सिर्फ जनता को लुभाने के लिए वादे पूरे करने के लिए ताकि जनता उनको दुबारा से नाइसा रही नाश मे consuet करीब तो रहे लेकिन कहीं ना कहीं जो नितिन गटकरी के जो बयान रहे हैं वो नाराज की जाहिद करने वाले रहें पार्टी के लिए क्योंकि कई बार उन्होंने ऐसे एहम फैसले लिया है और पार्टी का जो रूल रहा है वो यह रहा है कि यहां पर पार्टी से हटकर उस ल साइन से हटते हुए बयान बाजी करते हैं एक तरब कॉंग्रेस को लेकर भी बात कह चुके हैं कि बिपक्ष को मजबूत होना चाहिए अगर बिपक्ष कमजोर पड़ेगा तो छेत्रिय दल मजबूत हो जाएंगे ऐसे में कॉंग्रेस का साथ देते हुए नजरा है कि कॉंग् अब यहां पर यही रिजन सामने आता है कि इस तंग ने उनका बच्शाव नहीं किया लेकिन दूसरी तरफ पिएम नरेंद्र मोधी के साथ जो उनकी तलखी देखने को मिलती है आप उसको लेकर क्या कहेंगे तो पिएम मोधी के साथ उनकी तलखी किस वज़े से देखने को हमेशा कुछ बड़े कदम उठाए हैं जो दिखे भी है लाजमी तोर से बात है अगर कोई घटना घटी है किसी दो विदेशों में आपतास में जड़प करेंगे तो यह सारी वज़ा है कि इन्होंने भले ही जमीनी स्तर पर काम किया भारादेश के रिरे लेकिन चर्चा वि का चलता है वो बहुत सही है लेकिन जो कांग्रेस और बाकी विपक्षे खेमा है वो एक जुटोरा दी रहे थी तो बीजेपी को राजनीती करनी पड़ गई है वरना इससे पहले दो बार पीम पत्की सपत ले चुके हैं लेकिन क्या आपने इतनी राजनीती कभी देखी नहीं विकास के मुद्धे पर व्रहस्टाचार के मुद्धे पर और देश की तरक्की के मुद्धे पर ही बात होती थी उन्हीं को धिहान में रखते वे योजनाय लागू की जाती थी लेकिन कई दुनों से आप खुद देख रहे हैं जब से कोविट काल आया तब से राजनीती कर अगर सरकार बने रहेंगे तभी तो सरकार जनता के लिए सेवा कर पाएगी इसी वज़े से नितिन गटकरी और पीम मोदी संग यहां पर सभी मिलकर राजनीती थोड़ा बहुत करते जादा नजल आ रहे हैं और काम भी बहुत सही हो रहा है लेकिन बात आती है नितिन गटक फोलो करते थे बले ही कांग्रेस पार्टी से जुड़े हों कई सारे लेकिन उनके विचारों को फोलो करते थे समास सेवा को बढ़ावा देते थी और इसलिए अब वही जनता जिनको इतना प्यार दिया नितिन गटकरी ने वहीजन प्यार लुटा रही है और वह इनके समर् कर देते थे कि नितिन गटकरी को पीम बनना चाहिए किन वज़ों से क्यूंकि उनका कद जितना बढ़ चुका है उनका जो काम करने का अंदाज है वह बहुत मिराला है लेकिन क्या उससे सचमच बीजेपी में परधान मंतरी मोधी के लिए संकर था इसी वज़े से बाहर किया जैसा कि दीपक ने यहां पर तमाम जानकारियां दी है लेकिन बात यहां पर की जाए प्येम नरेंद्र मोधी की तरफ तो जब नितिन गटकरी को बीजेपी का अध्यक्ष बनाया गया था उस वक्त बहुत ही कम उम्र में वह इस अध्यक्ष पत पर नियुक्ती उनकी की जा जोशी के इस्तिफेक की मांग की थी और उस दोरान भी यहां पर यही नजारा देखने को मिला कि कही ना कहीं यहां पर तल्खी देखने को मिल सकती है दौनों के उस्तों की लिए बात अब यहां पर करेंगी नितिन गटकरी जिस तरीके से इस वक्त बयानबाजी देते बहुत ही कम शब्दों में सबसे पहली बाद तो नितिन गड़करी क्या सोच विचार कर रहा है इन सब थैसलों के बाद क्यों कि सन्यास तक की खबरे सामने आ गए थी तो वह भी देखने लायक है और वह कितने लंबे समय तक राजनीती में रखते हैं अपने आपको वह दिल् द्वारा बड़े निताओं द्वारा जो मानेनी निता हैं उन्होंने उस पर 110 परसंट अपना काम करके लिया कभी उन्होंने यह नहीं आवाज बुलंद करके कही कि हमको यह परचे चाहे देविंद्र फणा भी इसकी बात कर ले उन्होंने सीम पत पर दुवारा अपनी वा वाकई में यहां पर जो उनकी बयान बाजी रही है इसी वजह से बीजेपी की नाराज की देखने को मिली है यह तो यह पर बीजेपी पार्टी ही बता सके है लेकिन फिलहाल देखा जाए निकिन गटकरी बगभू भी अपने काम को निभाते चले जा रही है जिसकी तारीफ हर कोई करते हुए नसर आ रहा है हमारे इस प्रोग्रेम में आज इतना ही बाकी की तमाम अप्डेट्स के लिए आप देख रहे है नेक्स्ट नाई नियूज